दोस्तों स्वागत है आप सब लोगों का इस चैनल के एक और नए वीडियो में। एक बहुत ही बड़ी खबर फिर से निकलकर हमारे सामने आई है। राम मंदिर के ट्रस्ट में एक और बहुत बड़ा घोटाला हमारे सामने फिर से निकल कर के आया, जहां पर यह पता चला है कि 20 लाख की जमीन को ढाई करोड़ रुपए में बेच दिया गया। जैसे कि 2 करोड़ की जमीन को अट्ठारह साढ़े अट्ठारह करोड़ में बेचा गया था, उसी पैटर्न पे एक और बहुत बड़ा राम मंदिर की ट्रस्ट के अंदर घोटाला निकलता हुआ सामने आया है। सबसे बड़े सवाल ये खड़े होते हैं यहाँ पे कि आखिरकार राम मंदिर की जो ट्रस्ट है वो इतने इन्फ्लेटेड रेट्स पे जमीन क्यों खरीद रही है? ऐसी क्या जरूरत है जो राम मंदिर की ट्रस्ट इतने ज्यादा बड़े हुए पैसों पे जमीन को खरीदने का काम कर रही है? और क्यों बार बार जितनी भी तमाम डील्स हैं उनके अंदर क्यों बार बार कुछ ही गिने चुने लोगों का और खासकर से एक आदमी जो कि अयोध्या के मेयर हैं उनका नाम लगातार है। अभी पूरा मैटर समझाऊंगा आपको, सीक्वेंशियल तरीके से समझाऊंगा, उसके बाद आपको दिखाऊंगा कि पैटर्न क्या है। मतलब एक सेट पैटर्न पे सारी चीजें हो रही हैं और जब कोई भी चीज सेट पैटर्न पे होती है तो उसका मतलब साफ होता है कि सेट पैटर्न पे एक प्लानिंग के तहत वो चीजें करी जा रही हैं, एक चोरी कहीं ना कहीं उसमें डेफिनेटली करी जा रही है। तो आपको दो चीजें, दो मैटर समझा देना चाहता हूं, दो मैटर आपके सामने रखना चाहता हूं क्योंकि सिक्वेंशियल तरीके से समझाना चाहता हूं और चाहता हूं कि पूरी बात आपको ठीक तरीके से समझ आ जाए। तो दो लैंड के पार्ट्स की यहाँ पर बात हो रही है। पहला लैंड का पार्ट जो कि बाग बिजैसी में, जिसको कि 2 करोड़ में खरीद कर और साढ़े अट्ठारह करोड़ में बेच दिया गया, वही वाली लैंड है जिसका जिसके ऊपर थोड़े दिन पहले निकल के काफी सारे लोगों ने, अपोजिशन ने काफी हल्ला मचाया था। ये बताया था कि 5 मिनट में 2 करोड़ की लैंड जो है वो साढ़े अट्ठारह करोड़ में बेच दी गई। लैंड खरीदी किससे गई, किसको बेची गई, पूरी तरीके से क्लियर बताया गया। इसमें जो विटनेस हैं, इसमें विटनेस निकल कर आए ऋषिकेश उपाध्याय जो कि अयोध्या के मेयर हैं, भारतीय जनता पार्टी के एक बहुत बड़े नेता हैं। उसके अलावा जो नाम निकल कर के आए वो जितने भी नाम थे उनमें से बहुत सारे लोग ऐसे थे जो पहले से ही ऋषिकेश उपाध्याय से रिलेटेड थे या फिर राम मंदिर की ट्रस्ट से या फिर भारतीय जनता पार्टी से रिलेटेड थे। अब ये जो दूसरी लैंड निकल करके आई है जिसमें एक और बहुत बड़ा घोटाला सामने आ रहा है, राम के नाम पे घोटाला, भगवान राम जिसके बहुत बड़े भक्त ये लोग बनते हैं उनके नाम पे घोटाला सामने आ रहा है। ये है कोट रामचंद्र की लैंड। कोट रामचंद्र में एक लैंड का पार्ट जो कि 20 लाख रुपए में खरीदा जाता है। कब खरीदा जाता है? लैंड खरीदी गई 20 फरवरी को। लैंड खरीदने वाला आदमी है दीप नारायण। अब इत्तेफाक की बात नहीं है, कहीं ना कहीं इसमें कोई ना कोई गुत्थी उलझी हुई होगी। दीप नारायण जो है ये नेफ्यू है, यानी कि भतीजा है ऋषिकेश उपाध्याय का, अगेन जो कि अयोध्या के मेयर हैं, जो कि विटनेस थे उस टाइम पर जब बाग बिजैसी वाली जमीन का पूरा ये सौदा हुआ था। 2 करोड़ की जमीन को वहीं पर खरीद के 5 मिनट में साढ़े अठारह करोड़ का बेच दिया गया था। उन दोनों के दोनों अग्रीमेंट में ऋषिकेश उपाध्याय एक विटनेस के तौर पे मौजूद थे, वहां पर मौजूद थे। उनका डेफिनेटली कोई ना कोई इन्वॉल्वमेंट वहां पर होगा ही होगा। उसके बाद ये जो डील निकलकर सामने, ये जो स्कैम निकलकर सामने आ रहा है, इसमें भी ऋषिकेश उपाध्याय का जो भतीजा है दीप नारायण, उसने डायरेक्टली ये जमीन खरीदी है और उसने डायरेक्टली जमीन खरीदने के बाद 11 मई को उसने जमीन बेची राम मंदिर ट्रस्ट को, जिसके की विटनेस थे अनिल मिश्रा, जो कि मंदिर के ट्रस्ट के एक पार्ट हैं, एक सदस्य हैं। इनके देखरेख में पूरा सौदा होता है, इनको आरटीजीएस करा जाता है, पैसे भेजे जाते हैं। अब सर्कल रेट आपको ध्यान देना पड़ेगा, ये पूरा मैटर समझना पड़ेगा कि सर्कल रेट इस पूरे टाइम पे चेंज नहीं होता है। 20 फरवरी से लेकर 11 मई के बीच में एक भी बार सर्कल रेट चेंज नहीं हुआ। चार हजार रुपए का सर्कल रेट और सर्कल रेट के हिसाब से 35 लाख की ये जमीन बनती है, जिसको ढाई करोड़ में राम मंदिर ट्रस्ट ने खरीद लिया। आखिरकार क्यों इतने ज्यादा इन्फ्लेटेड पैसों पे जमीन को खरीदा गया? और जरा इस चीज के ऊपर आप ध्यान डालिए, ये जमीन जो खरीदी है इस आदमी ने जिसका नाम है दीप नारायण, उसने जो जमीन खरीदी, प्रसादाचार्य से जमीन खरीदी गई है, उससे बाईस सौ सैंतालीस रुपए स्क्वायर फीट के भाव पे जमीन खरीदी और अट्ठाईस हजार रुपए पे जमीन बेची गई है। आखिरकार इतना भयंकर प्रीमियम कहां पर मिलता है इंडिया में? जरा सोचिए एक बार आप, क्या इतना बड़ा प्रीमियम जमीन के ऊपर किसी को आज की डेट में मिल सकता है? दिल्ली एनसीआर की अगर मैं बात करूं तो वहां पर जमीन के जो दाम है वो लगातार बढ़ क्या रहे हैं, वो तो कम होते जा रहे हैं इस टाइम पे, और यहाँ पर अयोध्या में इतने गुना ज्यादा एकदम से बढ़ाकर जमीन बेच दी जाती है, वो भी पैंडेमिक के टाइम पे, सेकेंड वेव के टाइम पे ये सारी चीजें चल रही हैं। जब हमारे देश में लोगों के पास ऑक्सीजन नहीं थी, हॉस्पिटल्स नहीं थे, उस टाइम पर ये सब चीजें चल रही है। 35 लाख की जमीन को ढाई करोड़ रुपए में बेच दिया जाता है। उसी दिन एक और चीज सामने आती है, 20 तारीख को, 20 फरवरी को जब ये जमीन खरीद, खरीदता है जिस टाइम पर दीप नारायण, उसी दिन एक और जमीन बेची जाती है जिसका कि प्राइस होना चाहिए 27 लाख रुपए, और वो जमीन भी 1 करोड़ रुपए में उसी दिन 20 फरवरी को राम मंदिर ट्रस्ट को बेची जाती है। यानी कि पैटर्न देखिए, जमीन खरीदी जाती है और सस्ती जमीन खरीद कर बेच दी जाती है महंगे इन्फ्लेटेड रेट्स पे। अब सबसे बड़ा, जैसे कि मैं बता रहा हूं, बड़ा सवाल बार बार ये खड़ा होता है कि आखिरकार राम मंदिर ट्रस्ट जो है वो बार बार इतने इन्फ्लेटेड प्राइसेस पे जमीन क्यों खरीद रही है? आखिरकार ऐसी क्या वजह है जो राम मंदिर ट्रस्ट इतने इन्फ्लेटेड प्राइसेस पे जमीन खरीद रही है? अब आपको इस सब के बीच में एक पैटर्न दिखाना चाहता हूं। पैटर्न इसलिए दिखाना चाहता हूं जिससे आपको भी समझ आए कि ये इत्तेफाक नहीं है, ऐसा नहीं है जो आपको दिखाने की कोशिश करी जा रही है कि ट्विटर पे हैशटैग ट्रेंड चलाए जा रहे हैं कि आई स्टैंड विद जो हमारे champat rai जी हैं, या फिर कोई भी किसी ने गड़बड़ी नहीं करी है। आपको एक पैटर्न दिखाता हूं जिसके बाद आपको क्लियर सामने आ जाएगा कि यहां पर कोई ना कोई झोलझाल, कोई ना कोई चोरी जरूर हो रही है। पैटर्न आपके सामने रखना चाहता हूं। सेलर, सबसे पहली चीज आपको बता देना चाहता हूं, सेलर जो है पहले केस में हरीश पाठक, हरीश पाठक की भी एक अलग कहानी है, वो भी फ्रॉड करके बकरियां बेचने के नाम पे फ्रॉड करके पांच पांच हजार रुपए इकट्ठे करके वो भाग चुका है यहाँ से। उसके भी रिकॉर्ड्स जो हैं पूरे यूपी पुलिस के पास हैं। और ये जितनी भी चीजें मैं बता रहा हूं आपको इस टाइम पे, जहां पर आ, पैंतीस लाख की जमीन जो है वो ढाई करोड़ में बेची जा रही है, या फिर जितने भी नाम मैं बता रहा हूं जो इन्वॉल्व हैं, ये सारे के सारे यूपी गवर्नमेंट की वेबसाइट पे पब्लिक डोमेन पे है, ऐसा नहीं कहीं छुपे हुए हैं, पब्लिक डोमेन पे ये कागजात, ये सारे प्रूफ्स अवेलेबल हैं सारे के सारे। तो इसका मतलब कोई हवा हवाई बातें नहीं हो रही हैं, यूपी सरकार के जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनके ऊपर ही बात करी जा रही है और उनके बेसिस पर ही एक फैक्चुअल बात करी जा रही है। और इस बात को भी ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो निकल के कह देंगे तुम झूठ बोल रहे हो, तुम एंटी नेशनल हो, तुम राम मंदिर को बनने ही नहीं देना चाहते। हम चाहते हैं कि राम मंदिर बने, जल्द से जल्द राम मंदिर बने, बड़े से बड़ा, भव्य से भव्य राम मंदिर बने, लेकिन चोरी क्यों हो रही है राम मंदिर के नाम पर, मुझे ये चीज समझाई जाए प्लीज कृपया निकल के। अब आपको पैटर्न दिखाता हूं। हरीश पाठक पहले केस में हरीश पाठक से जमीन खरीदी जाती है, दूसरे केस में प्रसादाचार्य जी से कोट रामचंद्र वाली जमीन खरीदी जाती है। इन दोनों ही जमीनों को सस्ते दाम पे खरीदा जाता है और दोनों ही जमीनों को जो खरीदने वाले लोग होते हैं, पहले केस में हरीश पाठक से किसने खरीदा, तिवारी से ने खरीदा था और सुल्तान ने खरीदा था। उसमें तिवारी जो है वो आपको बता देता हूं, वो ऋषिकेश उपाध्याय के समधी के साले हैं, यानी कि वो भी ऋषिकेश उपाध्याय के एक रिलेटिव हैं। दूसरे केस में तो सीधा उनके भतीजे ने कांड कर दिया। तो पहले केस में और दूसरे केस में हरीश पाठक, प्रसादाचार्य, इनसे जमीनें खरीदी जाती हैं, ठीक है। उसके बाद जमीन को खरीदता कौन है, ऋषिकेश उपाध्याय का रिलेटिव। ऋषिकेश उपाध्याय यानी कि अयोध्या का मेयर, अयोध्या के मेयर का रिलेटिव दोनों ही केसेस में जमीन खरीद रहा है कोई ना कोई रिलेटिव निकल के, और उस जमीन को फिर एकदम से इन्फ्लेटेड रेट्स पे, और वो भी बहुत भयंकर इन्फ्लेटेड रेट्स पे राम मंदिर ट्रस्ट को बेच दिया जाता है। कुछ जमीन की डील में यहां पर ऋषिकेश उपाध्याय खुद एक विटनेस बनते हैं और कुछ में कुछ अपने लोगों को विटनेस बनाते हैं। ये एक साफ साफ पैटर्न हमारे को दिखाता है। और इसके बीच में कुछ और भी डील्स होती हैं जहां पर फिर से इन्फ्लेटेड रेट्स पे जमीन को बेचा जाता है राम मंदिर ट्रस्ट को। अपने आप में सारे के सारे पैटर्न्स जो हैं सारी सारी की सारी कहानी को क्लियर कर दे रहे हैं। अब यहां पर मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं कि champat rai जो है वो चोर हैं या फिर उन्होंने चोरी करी है या फिर ये स्कैम बहुत बड़ा स्कैम champat rai नहीं करा है, लेकिन मेरा कहना यहां पर सिर्फ इतनी सी बात है, मैं नहीं चाहता कि राम मंदिर का काम रुके या फिर राम मंदिर का काम टले, लेकिन मैं साथ में यह भी नहीं चाहता कि भगवान राम के नाम पर कोई पैसों की चोरी करे। भगवान राम जो करोड़ों लोगों के आस्था का विषय है, उनके नाम पर कोई पैसों की चोरी करे, मैं ये बात भी नहीं चाहता। इसलिए मैं इस बात की मांग लगातार उठा रहा हूं कि इस पूरे मैटर के ऊपर एक बड़ी से बड़ी जांच करी जाए और हो सकता है तो इस राम मंदिर ट्रस्ट के ऊपर एक सीबीआई जांच को तुरंत से तुरंत बिठाया जाए। अगर सच में हमारे देश की सरकार ये कहती है कि वो राम मंदिर बनाना चाहती है या फिर राम की बहुत बड़ी भक्त है या फिर राम भक्तों की बहुत बड़ी हितैषी है, तो इस चीज के ऊपर, इस राम नाम के चोरी के ऊपर तुरंत से तुरंत सीबीआई जांच को बिठाया जाना चाहिए। ये पूरा मैटर आपको सिक्वेंशियल तरीके से समझाना चाहता था। इसी के बीच में दो तीन खबरें और भी ये निकल कर आ रही हैं। बड़ी खबर एक और ये निकल कर आ रही है कि ए के शर्मा, जिनको कि यूपी में भेजा गया था डिप्टी सीएम के नाम पर, सोचिए डिप्टी सीएम के नाम पर भेजा गया था उनको, जो कि नरेंद्र मोदी के खासम खास हैं, बहुत ज्यादा खास हैं।
अमित शाह से भी ज्यादा खास है। उनको भेजा गया था डिप्टी सीएम बनाने के लिए। मोदी के बड़े बड़े मंसूबे थे, बड़े बड़ी प्लानिंग थी, लेकिन नरेंद्र मोदी को पूरी तरीके से औकात दिखाते हुए योगी आदित्यनाथ ने उनको कैबिनेट में एक भी जगह नहीं दी, कैबिनेट एक्सपेंशन को ही रोक दिया। साथ ही साथ उनको बनाया तो क्या, बीजेपी यूपी का वाइस प्रेसिडेंट। आपको बता देता हूं इस टाइम पर बीजेपी यूपी में 16 वाइस प्रेसिडेंट हैं, वो 17वें नंबर पर है, यानी कि 17 फोटो में उनकी छोटी सी फोटो कहीं पर नजर आएगी, जिस आदमी को डिप्टी सीएम बनाने के लिए नरेंद्र मोदी ने भेजा था। इससे कहीं ना कहीं यह भी दिखाई देता है कि नरेंद्र मोदी का जो पद था, नरेंद्र मोदी का जो औकात थी, जो औहदा था, जो लेवल था, वो यूपी की राजनीति में कितना ज्यादा कम हो चुका है। योगी आदित्यनाथ ने उनको कितनी भयंकर पटखन्नी दे दी है यूपी की राजनीति के अंदर। ना ही उनको फेस बनाया जाएगा, ना ही उनके फेस पे चुनाव लड़ा जाएगा, ये चीज आरएसएस क्लियर कर चुकी है। साथ ही राम मंदिर पे की ट्रस्ट पे जब बड़े सवाल खड़े हो रहे हैं, वो सवाल भी कहीं ना कहीं नरेंद्र मोदी के ऊपर ही जाते हैं, क्योंकि नरेंद्र मोदी के द्वारा ही बनाई गई थी पूरी की पूरी ट्रस्ट। champat rai जो है वो भी नरेंद्र मोदी के ही आदमी है, वो भी उनके खास हैं। तीसरी तरफ हम ये देख रहे हैं कि उनके अपने बंदे जिसको कि उन्होंने भेजा था इतने बड़े पद के लिए, उसको इतनी छोटी सी जगह पर लेके जाके सेटल कर दिया है और सारी की सारी कहानी क्लियर होके आपके सामने आ रही है। इस सारे मैटर के बीच में बहुत सारे गोदी मीडिया वाले हैं जो अभी भी ये कह रहे हैं कि नरेंद्र मोदी की पॉपुलैरिटी बहुत बढ़ गई है, लेकिन दूसरी तरफ योगी आदित्यनाथ नरेंद्र मोदी की लगातार उनको औकात दिखाने में लगे हुए हैं और ये चीज है इस टाइम की सच्चाई। साथ ही आपको ये भी बता देना चाहता हूं कि ट्विटर पे इस टाइम पर ट्रेंड चल रहे हैं बीजेपी आईटी सेल के द्वारा कि हम हिंदू हैं या फिर हमें हिंदू होने पे गर्व है, इस तरीके के ट्रेंड चलाए जा रहे हैं। और एक न्यूज ये भी निकल कर आई है कि जो champat rai हैं उनके भाई ने काफी सारे लोगों के ऊपर मुकदमा कर दिया है, केस कर दिया है, क्योंकि लोग उनके भाई के ऊपर सवाल उठा रहे थे। champat rai के ऊपर सवाल उठाने के ऊपर लोगों के ऊपर केस हो जाता है। साथ ही हैशटैग ट्रेंड चलाकर champat rai को और इस पूरे घोटाले को छुपाने की कोशिश करी जाती है। इन सब चीजों के पीछे आखिरकार सच क्या है, इसको जानने के लिए सीबीआई जांच की एक बहुत बड़ी जरूरत है, जिसकी मैं बार-बार मांग कर रहा हूं। इन सब चीजों को लेकर के एक वीडियो बनाना चाहता था और आपको एक्सप्लेन करना चाहता था, सारी चीजें सिक्वेंशियल तरीके से एक पैटर्न आपको दिखाना चाहता था जिससे आप क्लियरली सारी बातों को समझे। अब मैं चाहता हूं कि आप इस मैसेज को, इस न्यूज को आगे लोगों को अवेयर करें, उनको शेयर करें, जिससे कि ये आवाज और उठ पाए कि भाई राम नाम पर जो घोटाला कर रहा है उसके ऊपर एक सीबीआई जांच हो। एटलीस्ट हमारे सामने दूध का दूध पानी का पानी, अगर चोरी हुई है तो भी सामने आए, नहीं हुई तो भी सामने आए। इस चीज की मांग ज्यादा से ज्यादा लोग निकल करके उठाए और उसके लिए आपको इस वीडियो को बड़े लेवल पर शेयर करना पड़ेगा। मैं लगातार इन वीडियोस को इसलिए बना रहा हूं, मैं बाहर हूं, स्टूडियो में नहीं हूं, अपने घर पे नहीं हूं, फिर भी लगातार इसलिए बना रहा हूं क्योंकि मैं चाहता हूं कि इन चीजों के ऊपर एक बड़ी चर्चा हो। गोदी मीडिया तो लगा हुआ है नरेंद्र मोदी को सबसे बड़ा वर्ल्ड लीडर बताने में, लेकिन सच्चाइयां क्या हैं इस टाइम पर, हमारे देश के असली मुद्दे क्या हैं, इनके बारे में बात करने के लिए लगातार आपसे जुड़ रहा हूं। और ये चाहता हूं कि आप भी इस पूरी मुहिम में मेरा सहयोग दें। नीचे दिए हुए लाइक बटन को जरूर दबाएं, सब्सक्राइब बटन और बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। मुलाकात होगी आप सब लोगों से अगली वीडियो में।